नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बैंक के प्रबंधक को ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र। ये class 12 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट avedanpatra है जो आपके एग्जाम में ऑप्शन में, मतलब एक ऑप्शन में रहने के पूरे पूरे चांसेस है, तो ये आ ही सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कि अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप कैसे लिखेंगे। सेवा में, क्योंकि बैंक के प्रबंधक को बोला है तो शाखा प्रबंधक, उसके बाद फिर किसी भी बैंक के लिए अगर बैंक उसमें मेंशन किया हुआ है आपके क्वेश्चन में कि किस बैंक को लिखना है तो आप उसका नाम लिखेंगे, या फिर किसी भी बैंक का नाम लिख सकते हैं, पंजाब नेशनल बैंक या फिर स्टेट बैंक, कोई भी, और जगह का नाम। उसके बाद आप विषय लिखेंगे ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र। फिर आप avedanpatra अपना लिखना शुरू करेंगे। महोदय या फिर महोदया, जो भी वहाँ पे होंगे, शाखा प्रबंधक या होंगी, सनम्र निवेदन है कि मैंने वर्ष 2021 में भोपाल विश्वविद्यालय से एमएससी की प्रथ-, एमएससी प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण किए। मतलब कुछ भी एजुकेशन आप लिख सकते हैं और अच्छा क्वालिफिकेशन आपको मेंशन करना है। लेकिन अब तक मुझे कहीं भी रोजगार नहीं मिला है। मुझे यह पता चला है कि विभिन्न ऋण योजनाओं के अंतर्गत आपका बैंक भी बेरोजगार युवकों को 1 लाख रुपए का ऋण प्रदान कर रहा है, या फिर अगर उसमें मेंशन हो क्वेश्चन में कि इतने रुपए का ऋण लेना है आपको, तो वो आप मेंशन कर सकते हैं यहाँ पे। अतः आवश्यक दस्तावेज भरवाकर मुझे भी 1 लाख रुपए का ऋण प्रदान करने की कृपा करें ताकि मैं अपना कोई व्यवसाय प्रारंभ कर सकूं। धन्यवाद। तो इस तरीके से आपको बहुत ही आसान, ये avedanpatra है, बिल्कुल भी इसमें कोई मुश्किल नहीं है, तो आप ये लिख सकते हैं। और उसके बाद लास्ट में प्रार्थी, फिर अपना नाम, पता और इधर साइड दिनांक लिख देंगे, तो ये आपका एप्लीकेशन avedanpatra तैयार हो जाएगा। सो, अगर वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Bye bye, take care and thank you so much for watching.